Hello Dosto नमस्कार, Profit Guru channel में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों जो 1 दिसंबर से sebi के नए रूल आए हैं, ठीक है, जो लागू होने वाले हैं 1 दिसंबर से, ठीक है, कितना मार्जिन आपको फ्यूचर में एक लॉट सेल करने में, बाय करने में देना पड़ेगा, या ऑप्शन में एक सेल लॉट करने, मतलब एक लॉट सेल करने में या बाय करने में देना पड़ेगा, ठीक है। तो इस वीडियो में कंप्लीटली जानेंगे कितना कितना टाइम फ्रेम दिया हुआ है और कितने कितने वक्त में ये चेंज होते रहेगा, 50%, 75% या ऑलमोस्ट 100%, ठीक है, कि आपको फिर मार्जिन पूरा ही देना पड़ेगा, मतलब आपके डीमेट में पूरा पैसा आपका होगा, ब्रोकर आपको एक भी रुपये नहीं देगा, ठीक है। तो ये इस वीडियो में अपन पूरी तरीके से इस चीज़ को कवर करने वाले, जितने भी ट्रेडर्स और इन्वेस्टर ने ये चीज़ें मेरे से पूछी थी उनका ये सवाल का जो जवाब है दोस्तों वो पूरी तरीके से क्लियर होने वाला है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक बार मैं फिर से बोलूँगा, Profit Guru channel पे आप लोग नए हो दोस्तों, ठीक है, तो डेफिनेटली सब्सक्राइब करके जाइएगा। वीडियो पसंद आ रहा हो वीडियो को लाइक करिएगा, और आपको हमारे साथ ट्रेडिंग या इन्वेस्टमेंट करना है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में upstox एंड Angel broking का लिंक दिया है, आप वहां पर जाके demat account open करवाइए और हमारे साथ ट्रेडिंग और इन्वेस्टमेंट जोरदार तरीके से करिएगा, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको demat account पे लेके चलता हूं। तो दोस्तों थोड़ा सा मोबाइल को पोर्ट्रेट करना पड़ेगा आपको, तो आप थोड़ी बड़ी स्क्रीन पे आ जाओगे। तो यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है दोस्तों बैंक निफ्टी। मैंने बैंक निफ्टी का एक लॉट आप देख सकते हो 25 क्वांटिटी का उनतीस हज़ार छः सौ पाँच सौ से सेल करके देखा, तो यहाँ पर कितना फंड बता रहा है, एक लाख अट्ठावन हज़ार, ठीक है। इसको नोट डाउन करेगा कितना है, एक लाख अट्ठावन हज़ार। वहीं पर निफ्टी की अगर मैं बात करता हूँ, निफ्टी में एक लॉट मैंने सेल किया पिचहत्तर क्वांटिटी का, ये फ्यूचर में है, ऑप्शन में नहीं है, ठीक है। जो तेरह हज़ार से मैंने सेल की बिडिंग डाली, इसमें फंड लग रहा है एक लाख बावन हज़ार, ठीक है। तो ये दोनों ही फंड लगे हैं। अब मान लीजिए आपके पास इसका दोस्तों कल से, मतलब सॉरी कल से नहीं, कल तो मार्केट वैसे क्लोज रहेगा, पकड़ लीजिए 1 दिसंबर, ठीक है, 1 दिसंबर से लागू हो रहा है। तो क्या है, आपको इसका 25% अभी देना पड़ेगा, इसका 25% कितना, 25%। अभी क्या कर रहे हैं दोस्तों, अभी आपको ब्रोकर भी क्या दे देता है, मान लीजिए डिलीवरी में आपने पोजीशन ली है, ठीक है, या इंट्राडे में लिए, तो आपका ब्रोकर आपको 10 गुना या मान लीजिए 20 गुना आपको लिमिट दे ही देता है, ठीक है। आप आराम से 5000, 10,000 या मैक्सिमम 20 से 30,000 तक में आप एक आराम से एक लॉट को बाय कर सकते हो या सेल कर सकते थे, ठीक है। अभी तक ये हो रहा था, ठीक है, तो अभी तक हो रहा था, लेकिन अब नहीं होगा। अब क्या होगा दोस्तों, अब इतने अमाउंट का जितना भी अमाउंट हो रहा है वो, ठीक है, जैसे यहाँ पर अभी देख रहे हैं आप, ठीक है, इसका 25% आपको ब्रोकर को देना पड़ेगा, मतलब आपके डीमेट में इतना फंड होना चाहिए। पहले आप कितना रखते थे, पहले 20,000 आप रखे, 20,000 में आपने क्या करा, आपने मार्जिन लिया और एक लॉट को सेल कर दिया, ठीक है, तो आप वहाँ पर खुश हो जाते थे। लेकिन अब दोस्तों आपको एक लाख अट्ठावन हज़ार का जितना भी फंड हो रहा है ना, वो रखना पड़ेगा। फिर उसके बाद जितना भी मार्जिन मिले वो आपके ऊपर है, ठीक है। तो मतलब एक लाख अट्ठावन हज़ार का अगर मैं फोर्टी परसेंट निकाल, सॉरी ट्वेंटी फाइव परसेंट निकालता हूँ तो अप्रोक्सीमेट दोस्तों अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर फोर्टी थाउजेंड के समथिंग आ रहा है कि फोर्टी थाउजेंड आपको डीमेट में रखना पड़ेगा, ठीक है। मतलब ब्रोकर को शो करना पड़ेगा तो ही ब्रोकर आपको मार्जिन देगा। फिर उसके बाद जितना भी अमाउंट ऊपर है वो ब्रोकर देगा। उसके बाद आपका क्या होगा, यहाँ पर एक लॉट बाय या एक लॉट सेल होगा। अगर इसकी मैं बात करता हूँ तो इसमें अगर मान लीजिए पैंतीस से अड़तीस हज़ार का फंड लगेगा, क्योंकि यहाँ पर फंड कम है, एक लाख अट्ठावन हज़ार यहाँ पर और एक लाख बावन हज़ार यहाँ पर। सेम कंडीशन फ्यूचर के साथ साथ ऑप्शन में भी इसी प्रकार से रहेगी, ठीक है। अभी कितना दे रहे हो, अभी आप ट्वेंटी परसेंट दे रहे हो, तो सॉरी ट्वेंटी फाइव परसेंट आपने ब्रोकर को दिया है, ठीक है। अब मैं आपको गाइडलाइन के ऊपर लेके चलता हूं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो new margin trading rules by SEBI, यहाँ पर डेट भी दी हुई है दोस्तों, ठीक है, स्टार्टिंग इन दिसंबर 2020। तो आपको दिखा देता हूँ, फर्स्ट मतलब पहला जो है वो 1 दिसंबर से चालू हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कितना है यहाँ पर है, यहाँ पर आपको 25% देना पड़ेगा। कब से, 20 दिसंबर से, ठीक है। 20 दिसंबर से मतलब सॉरी 1 दिसंबर 2020 से ये गाइडलाइन चालू हो रही है, ठीक है। आ, आप देखते जाइएगा, यहाँ पर 25% दे रहे हैं। अब ये 25% आप कब तक दोगे दोस्तों, ये 25% दोगे दोस्तों आप 1 मार्च तक, ठीक है। 1 मार्च से ये कितना हो जाएगा बढ़ के, ये 1 मार्च से दोस्तों हो जाएगा 50%। 1 मार्च से 1 जून तक ये हो जाएगा दोस्तों कितना, 50%। दिसंबर दो, एक दिसंबर 2020 से 1 मार्च 2021 तक आप 25% दोगे। फिर 1 मार्च 2021 से 1 जून 2021 तक आप 50% दोगे। फिर उसके बाद दोस्तों जून जुलाई, 1 जुलाई 2021 से 1 जुलाई 2021 से 1 अगस्त 2021 तक आप कितना दोगे दोस्तों, यहाँ पर मतलब 50% देने वाले हो, ठीक है, 50%, ठीक है। उसके बाद 1 अगस्त से आपको पूरा 100% मार्जिन देना पड़ेगा। मतलब यहाँ पर अगर देखें तो पूरा 8 महीने के अंदर अंदर ये सेवेंटी फाइव परसेंट, फिफ्टी परसेंट ये पूरा कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। इसी प्रकार से यहाँ पर 75 वाला, सॉरी 70 अपडेट है यहाँ पर, सॉरी सॉरी मैं यहाँ पर देखना भूल गया था। यहाँ पर देखिए 70, मतलब आपको एक बार और मैं समझा देता हूँ। जैसे 1 दिसंबर से 1 मार्च 2021 तक तो आप कितना दोगे 25%, फिर 1 मार्च से 1 जून तक कितना दोगे 50%, फिर 1 जून से 1 जून से 1 अगस्त तक आप दोगे 70% और 1 अगस्त से आपको 100% मार्जिन फिर ब्रोकर को देना पड़ेगा। मतलब आपने एक लाख अट्ठावन हज़ार का जो अभी लॉट सेल होते हुए देखा या बाय होते देखने, देखने को मिल रहा है कैरी फॉरवर्ड में या मान लीजिए इंट्राडे में जितना भी मार्जिन लग रहा है पूरा आपको 1 अगस्त से देना पड़ेगा। मतलब यहाँ से अगर देखें तो पूरे पूरे 8 से 9 महीने देखने को मिल रहे हैं। इस बीच में जो भी कंडीशन रहेगी दोस्तों सेबी उसके हिसाब से उसको समझने वाली, ठीक है। तो एक रूल तो आपको समझ में आएगा फ्यूचर का एंड ऑप्शन का।
अब दोस्तों क्या होगा, जब तक 25% चल रहा है, 25% कब तक चल रहा है दोस्तों, मार्च तक, ठीक है, मतलब फरवरी एंड, फरवरी एंड तक आपको डेफिनेटली मार्जिन पे मिल जाएगा। मतलब अगर मान लीजिए चालीस हज़ार दे रहे हैं तो चालीस हज़ार पे मान लीजिए कितना आपको मतलब करीबन तीन या चार टाइम का आपका मार्जिन ब्रोकर तरफ से मिल जाएगा। तो आपका क्या होगा, ये आराम से एक लाख साठ हज़ार, एक लाख सत्तर हज़ार हो जाएगा। आप डेफिनेटली फ्यूचर में बाय सेल करते हो वो कर पाओगे। लेकिन दोस्तों नॉर्मली जो कैश में स्टॉक को बाय करता है और मान लीजिए ऑप्शन में प्रीमियम को बाय करता है दोस्तों, उनको ये चीज़ें बहुत कम करनी पड़ेगी। मतलब यहाँ पर आप वो ज़्यादा मार्जिन यूज़ कर लेंगे, उनको वो नहीं करना पड़ेगा। सेल में क्या होता था, सेल में दोस्तों काफ़ी ट्रेडर्स बर्बाद हो चुके हैं, मैं तो डायरेक्टली बोल रहा हूँ, काफ़ी ट्रेडर्स ने भर भर के लॉस किया है, जिसके कारण ये नया रूल सेबी ला रही, जिससे सामने वाला व्यक्ति कम ट्रेड करे, कम रिस्क ले, जिससे क्या हो दोस्तों उसके पास पैसा सब रहे तो वो लंबे समय तक मार्केट में टिका रहे। अब दोस्तों बहुत सारे ट्रेडर्स परेशान हो रहे थे कि option trading, option selling trading, future selling trading सब बंद हो जाएगी। तो दोस्तों यहाँ पर बंद नहीं हो रही, सेबी ने रूल लाए। अब देखिए सबसे बड़ी बात यह आएगी कि कोई ट्रेडर्स या जो इन्वेस्टर है वो ऑप्शन को सेल करके या ऊपर की पोजीशन सेल करके नीचे की बाय करके एक एवरेज मिला के कुछ पॉइंट खाता था ना बीच में, कि मान लीजिए हंड्रेड रुपीज़ में से एक प्रीमियम बाय कर लिया, एक सौ तीस में मान लीजिए एक प्रीमियम सेल कर दिया, तो उसके बीच में जो तीस रुपये खा रहा है दोस्तों उसमें वो काफ़ी प्रॉफिट लेता था। तो यहाँ पर अब वो प्रॉफिट थोड़ा कम हो जाएगा, ठीक है, वो प्रॉफिट कम होगा, लेकिन प्रॉफिट उसको मिलेगा उसके दिमाग के हिसाब से, ठीक है। ये जरूरी नहीं है कि इतना मार्जिन बढ़ा दिया, अब उसको मार्जिन हंड्रेड परसेंट देना पड़ेगा, तो वहाँ पर क्या रहेगा दोस्तों, थोड़ा सा इफेक्ट पड़ेगा उसके प्रॉफिट में। ये मत सोचना कि ट्रेडिंग बंद हो जाएगी, ठीक है, ये ट्रेडिंग बंद होने वाली नहीं है। और रही सबसे बड़ी बात upstox की, तो upstox दोस्तों शुरू से ही अगर मैं बात करता हूं तो चार गुना से लेके पाँच गुना तक मार्जिन ही प्रोवाइड कर रहा है शुरू से, क्योंकि दोस्तों आप लोगों को पता है ये सी डी एस एल, मतलब अगर जीरोधा की मैं बात करता हूं और upstox की मैं बात करता हूं तो ये सी डी एस एल पे रजिस्टर्ड है, not N S D S L पे। तो जिससे क्या है दोस्तों, ये पहले से ही अपने एक अलग ही ब्रोकरिंग का इन्होंने प्लेटफॉर्म तैयार करके रखा है। इनको पता था कि आगे से भी इस प्रकार के रूल लाने वाली है, तो ये पहले से ही सी डी एस एल पे रजिस्टर्ड थे दोस्तों, ठीक है। तो इनका सिक्योरिटी दोस्तों आप लोगों को पता है कितना शानदार है। और upstox तो अभी आप लोगों को पता है दोस्तों कि यहाँ पर इंडिया का top number one brokering firm बन चुका है, ठीक है। तो आप उसमें फटाफट से डीमेट अकाउंट ओपन करवा के हमारे साथ ट्रेडिंग भी ईजिली तरीके से कर सकते हो। तो दोस्तों अगर देखा जाए तो सेबी ने ये जो रूल लेके आए, ये सबसे बड़ी बात ये है कि काफ़ी शानदार रूल है दोस्तों, क्योंकि दोस्तों अगर देखा जाए तो बहुत बल्क डील होती थी मार्केट में, बहुत उल्टा सीधा वॉल्यूम जनरेट होता था। मान लीजिए कोई से स्टॉक में अगर आप अगर ट्रेडिंग करने बैठ गए, आपने एक दिन पहले स्टॉक सिलेक्ट करके रखा और आपके साथ दो ऑपरेटर और बैठ गए, आपको नहीं पता चला कि वो दो ऑपरेटर है, लेकिन उन्होंने गेम खेल लिया, उन्होंने एक ने यहाँ से बाय कर लिया, एक ने यहाँ से सेल कर लिया, ठीक है। वो दोनों ही ऑपरेटर साथ में मिले हो चाहे तो, लेकिन आपका पूरा प्रॉफिट तो उन्होंने लिखा गए ना और आपको तो लॉस दे गए। तो यहाँ पर क्या होता था दोस्तों, ये चीज़ें बहुत कम हो जाएगी, लगभग 90% चीज़ें ऐसी कम हो जाएगी जो इंट्राडे में इतना वॉल्यूम जनरेट करते थे और एकदम से इतना वॉल्यूम कम करते थे दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ पर क्या रहेंगे अपन, आप लोग में ये सब जन काफ़ी सेफ्टी से ट्रेड कर पाएंगे और हमारा पैसा काफ़ी सेफ रहेगा, जिससे क्या रहेंगे कि हम लंबे समय तक मार्केट में इंट्राडे में वर्क कर पाएंगे और हम पैनिक नहीं होंगे दोस्तों, ठीक है। तो ये रूल है, ज़्यादा बड़ा कोई रॉकेट साइंस नहीं है जो इतने आप पैनिक हो रहे थे, इतने घबरा रहे थे कि क्या ये ट्रेडिंग बंद हो जाएगी, हम आप कहाँ से प्रॉफिट कमा पाएंगे। प्रॉफिट कमाने वाला दोस्तों अभी भी चार परसेंट वो सॉरी चार गुना अगर लेवरेज लेगा वो अपने इंट्राडे पे तो भी वो फ्यूचर में बाय सेल करके प्रॉफिट निकाल पाएगा, क्योंकि उसके पास नॉलेज उतना ही है, पहले भी उतने था, नॉलेज कम नहीं होगा, बस लेवरेज का जो सिस्टम है वो कम होने वाला है। तो इससे क्या रहेगा दोस्तों, इससे थोड़ा सा आपको प्रॉफिट पे इफेक्ट पड़ने वाला है, क्योंकि पहले आप यहाँ पर चालीस हज़ार वो सॉरी बीस हज़ार रुपये दे के एक मार्केट में एक लॉट को सेल या बाय कर लेते थे, लेकिन अभी आपको यहाँ पर डबल पैसा देना होगा और थोड़े दिन बाद यहाँ पर आपको तीन गुना पैसा देना होगा और फिर अगस्त से तो आपको पूरा हंड्रेड परसेंट देना पड़ेगा। मतलब अब आपको ट्रेडिंग करना है तो आप पूरा दो लाख लेके आइए तो ये आप ट्रेडिंग कर पाओगे, अदरवाइज आप नहीं कर पाओगे, ठीक है। तो ये है सेबी का रूल जिससे आप काफ़ी सेफ रहोगे और इससे क्या रहोगे, इससे प्रॉफिट भी आप जम करके निकालोगे। अगर आज लॉस हुआ है तो आप डेफिनेटली कल प्रॉफिट निकाल लोगे, जिससे ये आप लोगों का ही फ़ायदा रहेगा, ठीक है। तो इस रूल को कोई ज़्यादा वो मत समझना कि सेबी ने उल्टा कर दिया, ये कर दिया। देखिए आपके लिए तो सही है, ये ब्रोकरों के लिए है तो ब्रोकरों को भी थोड़ी दिक्कत रहेगी, तो ब्रोकर शायद हो सकता है कि थोड़ी रिक्वेस्ट करे तो मार्जिन कुछ खुल सके, कुछ हद तक खुल चुके अगर हो सके तो, अदरवाइज ऐसा कुछ है नहीं चांस, ठीक है। वो जो भी रहेगा, जिस प्रकार से भी अपडेट आएगा तो वो हम आप तक आपको पहुंचा देंगे, ठीक है। बाकी आप टेलीग्राम ग्रुप हमारा ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर डेली बेसिस पे इंट्राडे की टिप्स हम आप लोगों को प्रोवाइड करते हैं, जिससे आप अच्छा पैसा कम कमा सको और आप पूरी मार्केट की जितने भी न्यूज़ रहती है दोस्तों उससे अवेयर रह सको, ठीक है। तो चलिए अब मैं इस वीडियो को क्लोज करता हूँ। वीडियो क्लोज करते समय यही बोलूँगा, वीडियो दोस्तों आप लोगों को पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना, क्योंकि डेली बेसिस पे इंट्राडे की टिप्स एंड मार्केट अपडेट लाता रहता हूँ। Thank you दोस्तों।